नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे nirbhaya Case की एक और पहलू का। सबसे बड़ा पहलू सामने आया है जिसका देश को बहुत दिनों से इंतज़ार था। तो फिर ट्रायल कोर्ट ने ये फैसला किया था कि 22 जनवरी को ही सुबह सात बजे उनको फांसी दिया जाएगा। लेकिन इतनी सारी मतलब कानूनी पेच है हमारे भारत में, जिस वजह से उनको फांसी की सज़ा लगता है कि 22 जनवरी को नहीं होगी। क्यों नहीं होगी, इसके ऊपर मैं पूरा विस्तार से आप लोगों को समझाऊंगा अपने वीडियो में। तो दोस्तों बात दरअसल ये है कि मतलब चारों जो आरोपी है वो हर एक हथकंडा अपनाना जानते हैं और कह सकते हैं कि उनके कानूनी सलाहकार है, जैसे वकील हो, कुछ भी हो, कोई भी हो, तो उन लोग बताते हैं उनको कि किस तरह से मतलब कानूनी दांव पे से आप इसको डिले कर सकते हैं। हालांकि उनको फांसी होगी, लेकिन इतना डिले हो जाने के बाद सात साल हो गए उन मतलब केस चलते चलते, तो लगता है कि अभी 22 जनवरी को फांसी नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि मैं बता दूं आपको कि जब सुप्रीम कोर्ट ने क्यूरेटिव पिटीशन कैंसिल कर दिया था उन सभी का, तो फिर उसके बाद में फिर उन्होंने एक चाल चली, जैसे कह सकते हैं कि कानूनी चाल। उन्होंने अपनी दया याचिका राष्ट्रपति को भेजा। राष्ट्रपति के पास दया याचिका भेजने के बाद से मतलब अभी तक राष्ट्रपति जी ने अभी तक उनके दया याचिका को खारिज नहीं किया। इसका मतलब ये होता है कि अगर दया याचिका खारिज होती है उसके बाद ही आपको चौदह दिनों का समय होता है, चौदह दिनों के बाद ही आपको फांसी हो सकती है। यानी जो पिछला जो डेथ वारंट जो इशू कर दिया गया था कि 22 जनवरी को उनको फांसी होगी, वो अब कैंसिल होने वाला ही है, क्योंकि अभी तक दया याचिका खारिज नहीं हुई। और दया याचिका जब भी खारिज हो, चाहे आज हो या फिर कल हो, आज सोलह तारीख है, कल सत्रह तारीख है, उसके बाद से आपको चौदह दिन मिलेगी, उसके बाद से एक नया डेथ वारंट इशू होगा, उसके बाद से उनको फांसी दी जाएगी। तो दोस्तों ये कानूनी दाव पेच बहुत ही अलग है। आप भले ही आपको मतलब कितनी भी दुविधा में हो, अगर आपको ज़रूरत है, आपको अगर चाहिए, आपको लगता है कि मतलब उस समय मुझे कानून मदद करे, लेकिन ऐसा होता नहीं है, क्योंकि आपको कानून से कानून की तरह ही मिलना होगा, कानून की तरह ही बात करना होगा आपको, और कानून ही आपको न्याय देगी, क्योंकि मतलब बहुत ही अलग तरीके से कानून न्याय देती है। भले ही उसमें टाइम लगता है, ज़्यादा टाइम लगता है, लेकिन न्याय मिलेगी। ऐसा इस केस में भी नज़र आ रहा है कि न्याय तो ज़रूर मिलेगी, फांसी ज़रूर मिलेगी, लेकिन अभी तक फांसी का डेट जो है बाईस जनवरी को जो कंफर्म हो चुका था, पूरा भारतवर्ष पूरा विश्व जानता है कि बाईस जनवरी को उन चारों को फांसी होगी, लेकिन ऐसा लगता है कि राष्ट्रपति जी उनके दया याचिका खारिज करेंगे, फिर उनका एक नया डेथ वारंट इशू होगा, उसके बाद ही उनको चौदह दिनों के बाद ही उनको फांसी दी जाएगी। तो दोस्तों ये अभी तक का ये सबसे बड़ा ब्रेकिंग न्यूज़ है nirbhaya Case में। तो आशा करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा, अच्छी तरह से समझ में आया होगा आपका। अगर आपको अगर कोई भी डाउट है, कोई भी क्लैरिफिकेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उसकी जवाब जरूर दूंगा। और आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर लेना, बेल की घंटी जरूर बजा देना, ताकि आपको इस तरह का वीडियो पहले मिल सके। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।